Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं बना रही हूँ आठ महीने से ऊपर बच्चों के लिए ड्राई फ्रूट्स पाउडर की रेसिपी। अगर आप अपने बच्चे का वज़न बढ़ाना चाहती हैं तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसका एक चम्मच ना केवल आपके बच्चे का वज़न बढ़ाएगा, बल्कि आपके बच्चे को ताकत भी देगी और मानसिक विकास के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। वीडियो को पूरा एंड तक देखें और अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। Dry fruits powder बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले एक पैन में एक चौथाई कप बादाम लिया है। बादाम को पहले मीडियम फ्लेम पे एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। अब इसमें एक चौथाई कप पिस्ता और एक चौथाई कप काजू ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करना इसलिए ज़रूरी है ताकि इसमें जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। अब ड्राई फ्रूट्स रोस्ट हो चुका है, अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें रोस्ट किया हुआ ड्राई फ्रूट्स को ऐड करेंगे और इसी के साथ चार इलायची और बारह से पंद्रह केसर ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को रुक रुक के यानी कि पल्स मोड में ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद ड्राई फ्रूट्स पाउडर हमारा तैयार है, आप देख सकते हैं। अब हम इस ड्राई फ्रूट्स पाउडर को वापस प्लेट में निकाल लेंगे और स्प्रेड कर देंगे इस तरीके से। और ग्राइंड करने के बाद इसमें जो बड़े टुकड़े रह जाते हैं हम इस तरीके से वो साइड कर लेंगे। आपको ड्राई फ्रूट्स को ग्राइंड करने के समय एक बात का ध्यान रखना है कि मिक्सर ग्राइंडर को कंटिन्यूअसली चलाते हुए इसका पाउडर नहीं बनाना है, नहीं तो फिर इसका पाउडर नहीं बनेगा बल्कि इसका पेस्ट बन जाएगा। अब इस ड्राई फ्रूट्स पाउडर को हम एक एयरटाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स में काफ़ी मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है जो बोन्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इस ड्राई फ्रूट्स पाउडर को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बादाम, पिस्ता, काजू लिया है, जिसमें भरपूर मात्रा में कैलोरी होता है जो बच्चों को पर्याप्त मात्रा में ऊर्जा प्रदान करता है, जिससे बच्चे सारा दिन एक्टिव रहते हैं। ड्राई फ्रूट्स में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है जो बच्चों के मानसिक विकास के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इस तरीके से हम इस ड्राई फ्रूट्स पाउडर को एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके थ्री टू फोर वीक्स तक ईजिली स्टोर कर सकते हैं।
आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें।